नमस्कार, आप देख रहे हैं ABP Ganga, आपके साथ मैं हूं दीपिका यादव। आज 16 December है। एक तरफ उन्नाव में रेप आरोपी विधायक कुलदीप सेंगर पर फैसला आने वाला है, तो वहीं इसी तारीख को 16 December दो हज़ार बारह को दिल्ली में हुए गैंगरेप से पूरा देश दहल उठा था। आज से ठीक सात साल पहले देश की राजधानी दिल्ली में Nirbhaya के साथ दरिंदगी की सारी हदें पार कर दी गई थी, जिसका गम आज भी Nirbhaya के मां बाप की आंखों में दिखता है। Nirbhaya के दरिंदों की फांसी का वक्त भी अब करीब आ गया है। सात साल से बेटी के लिए इंसाफ की जंग लड़ रहे Nirbhaya के माता पिता ने अपना दर्द, अपनी जंग के हर पहलू को साझा किया। ABP Ganga संवाददाता अविनाश तिवारी के साथ आपको सुनाते हैं पूरी बातचीत।
देखिए, लगता तो यही है कि अब जल्दी उनका फैसला हो जाएगा, क्योंकि एक साल से भी हम सुप्रीम अरे पटियाला कोर्ट हाउस में उनके अप, इसी अपील पे लड़ रहे हैं कि नहीं जल्दी से उनकी जो भी रेमडी हो ख़त्म हो और उनको फांसी हो। लगभग अब सब ख़त्म हो गया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में एक उनकी रिव्यू है और सत्रह तारीख को उस पर सुनवाई है। तो उम्मीद करते हैं कि सत्रह को वो सुनवाई होगी और वो खारिज होगी। अठारह को डिसीजन हो जाएगा कि नहीं कब उनकी डेट फांसी की निकल रही है। तो अब लगता है कि नहीं, हम इंसाफ के करीब हैं। देखिए, बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है और सात साल से कर रहे हैं। ये नहीं कि एक बार घटना हो गई हो गई, हमें हर बार हमें प्रूफ करना पड़ता है। आज भी हम प्रूफ कर रहे हैं कि नहीं हमारे बेटी के साथ ऐसा हुआ है। आप देख रहे होंगे कि उनके वकील एक एक सात साल बाद का तेरह की चीज़ें आज एक एक जगह वो फाइल कर रहे हैं और केस को लंबा खींचने का टाइम फंडा लगा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आए ढाई साल हो गए, अट्ठारह महीने हो गई उनकी रिव्यू खारिज हुए सुप्रीम कोर्ट से, लेकिन फिर भी आज भी उनको उनका अधिकार और उनका ह्यूमन अरे मानव अधिकार हमारे बीच आ रहा है। लेकिन मैं फिर भी सात साल से धैर्य के साथ इंतज़ार करी हूँ और अठारह तारीख को पटियाला कोर्ट में डेट है। आ, मुझे लगता है कि वो डेट शायद आखिरी होगी और उनका डेट वारंट निकल जाएगा।
कि हम लोगों का हर पल हर क्षण जो चुनौती एक नई से नई मिल रही है। अभी आप इनके मुंह से सुना के अभी लग रहा था, सब लोग कह रहे थे सोशल मीडिया पे भी, अखबारों में भी कि 16 December को फांसी हो जाएगी। लेकिन जब हम लोग कोर्ट गए, कोर्ट लगी थी, तो उसमें पता लगा कि अभी इनका कुछ बाकी है। हालांकि एक नीति नियम के अनुसार उनको कुछ बाकी नहीं है, जबकि जेल अथॉरिटी ने उनको एक हफ्ते का नोटिस दिया था, उसमें उन्होंने मना भी कर दिया था, लिखित रूप में भी दिया था कि हम कुछ नहीं करेंगे, फिर भी फंडा लगा रहे हैं कि हम करेंगे अभी। तो हम भी कहते हैं कि चलो, जब मौत आती है तो मौत वहीं पे जाती है जहाँ उसका जगह है। इसी तरह से इन लोग पहले तो हम लोग दौड़ रहे थे कि अब क्या करें, कैसे करें, तो ये लोग बिल्कुल चैन की नींद से सो रहे थे कि अब कुछ होना ही नहीं है। लेकिन अब हम लोग चल रहे हैं इनके पीछे पीछे, ये लोग दौड़ रहे हैं, तो ये लोग दौड़ कर वहीं जा रहे हैं जहाँ इनकी मौत खड़ी है। तो एक एक पॉइंट जो छोटा मोटा बचा है वो खारिज खारिज होगा और इनकी डेंट वारंट निकल जाएगा। हम फिर वहीं सोलह दिसंबर बारह वाले में चले जाते हैं। बेटी की इच्छा तो डॉक्टर बनने की थी और हमने अपने जगह ज़मीन बेच करके उसको उस मुकाम तक पहुंचा भी दिया। सिर्फ इंटर्नशिप बाकी था जो दिल्ली में आई थी। और जिस दिन ये हादसा हुआ उससे दूसरे दिन इतवार को हादसा हुआ, सोमवार को जाना था उसको इंटर्नशिप के लिए, लेकिन वो दिन आया नहीं। और आखिरी बात की जहाँ तक बात है तो पच्चीस तारीख था दिसंबर, जिस दिन से हमारी आखिरी बात हुई थी हॉस्पिटल में। हम खाना वाना खा करके और जैसे गेट पे उसके जैसे सामने बेड है, ऐसे ही गेट के सामने वो बेड दिख रहा था, वो देख रही थी मेरे तरफ, तो उसने इशारे से बुला, बोल तो सकती नहीं थी, इशारे से बुलाई और हल्की आवाज़ में बोली कि पापा आप खाना वाना खा लिया? मैंने कहा हाँ बेटा, मैं हालांकि मैं खाना नहीं खाया था उस समय, खाने के था आ गया था तो मैंने कहा चलो खा लूँगा, लेकिन खाना नहीं खाया था। उसने कहा पापा आपने खाना खा लिया? हमने कहा हाँ बेटा हमने खाना खा लिया है। तो बोले कि ठीक है आप आराम करो और हम भी आराम करेंगे। लेकिन दर्द वाली बात है कि उसने एक शब्द कहा कि पापा अब आखिरी है। उस समय थोड़ा मेरा मन टूट सा गया कि अब क्या करें। हालांकि इनको मैंने उस समय कहा नहीं। और उस समय रेणुका चौधरी आए हुए थे वहाँ पे, पच्चीस दिसंबर था, ये बड़ा दिन होता है क्रिसमस, उसका प्रसाद वगैरह ले करके वो हम लोग खा भी नहीं पाए थे कि तब तक डॉक्टर का खबर आया बुला रही है। ये दौड़ कर जाते जाते कोमा में चली गई। वो एक दिन बहुत हमारे लिए बहुत भारी पड़ता है जब कोई पूछ देता है तो अब आगे क्या बताएं।
देखिए, मैंने जब घटना हुई थी तो हम सोलह दिसंबर को ही चले गए थे वहाँ, और हम घर भी नहीं आए, वहीं से हम सिंगापुर चले गए। लेकिन जो हमने बारह दिन उन दस बारह दिन उनके साथ हमने गुजारा, तो हमें पता तो बता तो उसी दिन दिया गया था जिस दिन उनका ऑपरेशन हुआ, सत्रह को हुई सुबह, कि डॉक्टर ने बताया कि ऐसी केस हमने कभी नहीं देखा बीस साल में, तो बहुत मुश्किल है बच पाना। लेकिन जब जिंदा थी तो लग लग रहा था कि नहीं, कहते हैं ना कि सांस है तब तक आंस है, तो हमको भी लग रहा था कि नहीं हमारी बेटी हमारे पास है, जिंदा है या ठीक हो जाएगी। लेकिन डर तो कहीं ना कहीं था। लेकिन सबसे मुश्किल दौर ये रहा कि <clears throat> जब उनको होश आया तो उन्होंने कहा कि मुझे प्यास लगी है, तो हम पानी देने का सोच ही रहे थे। डॉक्टर कहा कि नहीं नहीं, हम एक ठोप पानी इनको सीधे नहीं दे सकते, जो हम दे सकते हैं सिरिंज के सहारे ही दे सकते हैं, क्योंकि ऐसा कुछ इनका सिस्टम नहीं काम कर रहा है जिसको हम सीधे पानी दे सकें। फिर उन्होंने दोबारा कहा कि मुझे मम्मी भूख लगी है, कि चुपके से बने कुछ खिला दो, लेकिन हमने नहीं खिलाया कि अगर कुछ हो जाएगा तो फिर। तो ये चीज़ हमें कभी नहीं भूलती नहीं है और जीने भी नहीं देती है कि इन दरिंदों ने ऐसी हालत कर दी थी कि एक जीते जी बच्ची एक चम्मच पानी के लिए तड़पते चली गई और उसको एक पानी नहीं मिला। तो आज भी वो दिन मेरे को हमेशा काटने को दौड़ता है। जब भी मैं गिलास में पानी लेती हूँ तो हम यही सोचते हैं कि बताओ हमने एक चम्मच पानी नहीं पिलाया। तो ये दिन मेरे लिए बहुत मुश्किल रहता है। बाकी मुझे आगे पीछे और कुछ नहीं याद रहता है। देखिए, सुनने में तो हमें भी बहुत अच्छा लगा, हम उसका स्वागत करते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री जी ने ऐसा कहा है, लेकिन कितना ये कारगर आगे चल के होता है, कितना काम करता है, ये समय बताएगा। अगर जिस तरह से उन्होंने कहा है, एक भी बच्ची को इस कहे के अनुसार अगर इंसाफ मिलता है तो हमें तसल्ली होगी कि जो उन्होंने किया और करके दिखाया।
कि जब घटना हुई थी तभी भी फास्ट ट्रैक कोर्ट लगाए गए थे, बहुत सारे कानून बनाए गए थे, सब कुछ हुआ तो, लेकिन आज के डेट में मैं बता रही हूँ कि जो पटियाला कोर्ट हाउस है उसमें हमारी अपील एक साल से चल रही है। जिस को, कोर्ट में ये अपील है उस क्रिमिनल कोर्ट है, उसमें एक साल में दो दो जज चेंज हुए, तीन महीने से उसमें कोई जज ही नहीं है। मैंने केस अपनी अपील दूसरे कोर्ट में ट्रांसफर करवाई है जिसमें आ, सुनवाई थी पीछे, कल ही सुनवाई थी, अब फिर अठारह तारीख को होगी। तो फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने से नहीं, उस पर मुँह करने से होगा, उसको देखने से होगा, उसको चलाने से होगा। सभी पूरा सिस्टम ही दोषी है, क्योंकि सबका जुड़ाव एक दूसरे से है। बगैर सरकार का जुडिशरी नहीं चलती है, न्याय प्रक्रिया नहीं चलती है, तो इसके लिए सभी जिम्मेवार हैं। क्योंकि जिस तरह से हमने इसको फेस किया है, सुप्रीम कोर्ट से फैसला आने के बाद से, से अगर दिल्ली में है तो दिल्ली दिल्ली सरकार का बनता है, केंद्र सरकार की पुलिस है तो केंद्र का भी ही बनता है। लेकिन इन ढाई सालों में किसी ने इस केस का खबर नहीं लिया, नहीं तो आज का आज तक ये जिंदा नहीं होते। तो न्याय कहाँ हुआ है? वो जो उसने क्राइम किया है उसका सजा उसको तो मिली भी नहीं है। वो तो पुलिस इस इनकाउंटर में मारे गए हैं, तो उन्होंने जो किया है उसके लिए मारे गए हैं कि पुलिस के साथ उन्होंने उनका हथियार छोड़ा, भागने की कोशिश करी। तो आप सोच सकते हैं कि पुलिस ने किस सिचुएशन में उनका इनकाउंटर करी है। अगर पुलिस इनकाउंटर नहीं करती, वो इतना उनका हौसला बढ़ा हुआ था कि नहीं पुलिस के कस्टडी में रहते हुए वो भागने की कोशिश करते हैं, तो अगर पुलिस इनकाउंटर नहीं करती तो या तो पुलिस का इनकाउंटर होता या वो मुजरिम भाग जाते। तभी भी हम पूरा समाज कहता कि अरे पुलिस भगा दिया, उनको ध्यान नहीं रखा। लाइफ में एक डिसीजन पुलिस ने सही लिया, उसको भी गलत तरीके से ले लिया गया। तो कहीं ना कहीं हमारे हिसाब से तो बिल्कुल सही हुआ। जो आज हम सात साल से संघर्ष कर रहे हैं, जिस तरह से हमें कोसा जाता है, हमें उनके वकीलों का भेवर रहता है हमारे पे, मुंह से तो कुछ नहीं कह पाते हैं लेकिन ऐसी बातों को घुमाते हैं कि कहीं ना कहीं हमें महसूस होता है कि नहीं, हम ही गुनाहगार हैं, हमने गुनाह किया है। तो इससे तो कम से कम वो परिवार बच गया।
देखिए, मैं सबसे पहले तो उनको, उनके परिवार वालों को कहूँगी, अगर बच्ची है तो उनके माँ बाप को कहूँगी कि जिस बच्ची के साथ अगर कुछ ऐसा होता है तो सबसे पहले तो वो माँ बाप को सपोर्ट करना चाहिए, उनको परिवार वालों को सपोर्ट करना चाहिए। क्योंकि आज अभी ऐसा नहीं है, जब जब बच्ची के साथ कुछ हो गया, अगर घर आती है तो उसी को बंद कर देते हैं, उसी को डांट पड़ती है, मार पड़ती है, पढ़ रही है तो पढ़ाई लिखाई छोड़ा दिया जाता है। और इसका कारण और बुरा होता है कि वो मुजरिम का हौसला बढ़ जाता है और क्राइम करता है कि वो तो चलो हम करेंगे, वो चुपचाप घर में बैठ जाएंगे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे उस क्राइम को हम बढ़ावा दे रहे हैं। तो सब सबसे ज़रूरी है कि समाज और परिवार खास करके उस क्राइम, जो क्राइम करता है उसके खिलाफ किसी न किसी तरह रिपोर्ट कराएं। एक दिन में नहीं होता है, थाने में नहीं होता, बड़े लेवल पे डी एस पी से एस पी से मिले, उसको रिपोर्ट कराएं और उनको सज़ा दिलाना बहुत ज़रूरी है। नहीं तो इसको हम बर्दाश्त करके चुपचाप घर में बैठे रहते हैं, आज भी बैठे जाते हैं, तो कहीं ना कहीं इस क्राइम को हम बढ़ावा देते हैं। तो इस चीज़ को हम यही कहना चाहते हैं कि जो भी अगर परिवार में किसी के साथ ऐसा हो रहा है या हुआ है तो उसको सपोर्ट करें, उसको किसी तरह रिपोर्ट कराएं, क्योंकि मुजरिमों को उनके किए की सज़ा दिलाना बहुत ज़रूरी है, तभी हम शायद कुछ कर पाएंगे।
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को YouTube पर सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए। Facebook पेज है W W W dot Facebook dot com slash A B P Ganga. Twitter पर भी फॉलो कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है Twitter dot com slash A B P Ganga.